नमस्कार दोस्तों, क्या हालचाल है? मैं रविंद्र शौकीन आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, वाइन बनाते वक्त एक जहरीला केमिकल या फिर एक जहरीली अल्कोहल हमारी वाइन में बन जाती है, जिसे मेथनॉल कहते हैं या मिथाइल अल्कोहल भी उसे कहा जाता है। काफी जहरीली होती है, इसी की वजह से लोग अंधे भी हो जाते हैं। लेकिन वाइन सेफ होती है, वाइन में दिक्कत वैसे होती नहीं है, लेकिन इसमें थोड़ी बहुत जो मेथनॉल आ जाती है या मिथाइल अल्कोहल आ जाती है, उसे भी हम किस तरीके से निकाल सकते हैं, इस वीडियो में इसी बारे में चर्चा करेंगे। और भी दो चार छोटी छोटी चीजें हैं, उसमें भी हम चर्चा करेंगे इसी वीडियो में। तो चलो दोस्तों, चलते हैं प्रोसेस के लिए। और ये मैंने वाइन उसको सेम उसी प्रोसेस से तैयार किया है, बहुत ही अच्छी वाइन बनी है। तो देखें प्रोसेस।
दोस्तों, आज की वीडियो में देखेंगे किस तरह मेथनॉल को और जो हानिकारक अल्कोहल वाइन में बन जाता है उसको हम किसी भी वाइन से किस तरीके से अलग कर सकते हैं। आपके पास वाइन जो मर्जी हो, प्रोसेस सेम ही रहेगा। मेरे पास जामुन की वाइन है जो कि अच्छे से क्लीन हो चुकी है। इस बात का हमें ध्यान रखना है, स्टेरिलाइज ग्लास बॉटल ही हमें लेनी है और वाइन को बॉटलिंग कर लेना है। दो एक जैसी ग्लास बॉटल्स मैंने यहाँ पे ले ली है। पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट मेरे पास है। एक बोतल को मैं पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट से स्टेरिलाइज करके दिखाऊंगा। जिन भाइयों के पास पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट नहीं है उनके लिए मैं दूसरी बोतल को उबलते हुए पानी से स्टेरिलाइज करके दिखाऊंगा। यहाँ पे क्वार्टर टी स्पून से भी कम पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट मैंने बॉटल के अंदर डाल दिया है और साथ में ही इस बॉटल को मैंने थोड़ा आधे से ज्यादा पानी से भर लिया है। बॉटल के ऊपर लगा देना है कॉर्क। आपके पास कॉर्क नहीं है तो ढक्कन लगा दीजिए और अच्छे से इसे हिलाते हुए मिक्स कीजिए ताकि पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट अच्छे से मिक्स हो जाए और बॉटल अच्छे से स्टेरिलाइज हो जाए। अच्छे से इसको मैंने हिला लिया है ताकि पानी हर एक कोने तक बॉटल के चला जाए। अब दोस्तों मेरे पास यहाँ पे एक पाइप भी है, उसे भी मैं स्टेरिलाइज कर लूंगा इस पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट के ही पानी से। पाइप का एक सिरा बॉटल के अंदर डाल देना है और दूसरे सिरे को मुंह से खींच लेना है। तरीका वही है जिस तरीके से स्कूटर या मोटरसाइकिल की टंकी से पेट्रोल निकालते थे। एक सिरा बॉटल के अंदर डाल देना है, दूसरे को मुंह से खींच लेना है ताकि ये पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट मिला पानी पाइप के अंदर से होके गुजर जाए, अंदर से भी पाइप अच्छे से स्टेरिलाइज हो जाए। अब इस पाइप को हमें वापस बोतल के अंदर डाल देना है और ढक्कन लगा के 20 मिनट के लिए इस बॉटल को हमें साइड में रख देना है ताकि ये बॉटल अच्छे से स्टेरिलाइज हो जाए। कोई भी कंटेनर है पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट से आप उसे स्टेरिलाइज करते हो तो 20 मिनट के लिए उसको बाद में रख के छोड़ दीजिए ताकि अच्छे से स्टेरिलाइज हो जाए। एक बोतल को मैंने स्टेरिलाइज होने के लिए रख दिया है। दूसरी बोतल को उबलते हुए पानी से स्टेरिलाइज करूंगा। उसके लिए बिल्कुल उबलता हुआ पानी का इस्तेमाल करूंगा। किसी भी कंटेनर को, ग्लास कंटेनर को उबलते हुए पानी से भी स्टेरिलाइज किया जा सकता है। कई सारी वीडियो में मैंने बताया है। बस पानी डालने का तरीका समझ लीजिए। थोड़ा थोड़ा उबलता हुआ पानी डालिए और बोतल को फिर थोड़ा सा हिला लीजिए, फिर थोड़ा सा पानी डालिए, फिर बोतल को हिला लीजिए ताकि बॉटल का जो टेम्परेचर है एकदम से हाई होगा तो बॉटल तड़क जाएगी, यानी कि टूट जाएगी। लेकिन आप थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे तो बॉटल का टेम्परेचर एकदम से ऊपर नहीं जाएगा, धीरे धीरे बढ़ेगा टेम्परेचर तो बोतल नहीं टूटेगी। तीन चार बार ऐसा करने के बाद बिल्कुल उबलते हुए पानी से किसी भी कंटेनर को, यानी कि ग्लास कंटेनर को आप पूरा भी भर देंगे या बॉटल को भी पूरा भर देंगे तो ना तो बॉटल टूटेगी ना ही आपका कंटेनर, और अच्छे से दो तीन मिनट में ही स्टेरिलाइज हो जाएगा आपका कंटेनर भी और बॉटल भी। 20 मिनट बाद उबलता हुआ पानी मैंने बाहर निकाल दिया है बॉटल से और इसको बॉटल को भी झाड़ दिया है ताकि इसके अंदर पानी ना रहे। अब जो दूसरी बॉटल है उसे भी खोल लेना है और उसके भी पानी को मुझे फेंकना है, लेकिन इसका कुछ थोड़ा बहुत पानी मैं इस्तेमाल करूंगा। यहाँ पे मैंने एक ली है प्लेट, प्लेट के ऊपर मैंने ये डाल लिया है पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट वाला पानी, ताकि ये प्लेट भी अच्छे से स्टेरलाइज रहे। जो पाइप इसके अंदर डाला था बॉटल के अंदर उसको मैंने निकाल लिया है और इस प्लेट के अंदर इस पाइप को रख लेंगे ताकि ये पाइप भी स्टेरलाइज ही रहे और इस बाकी पानी को मुझे बाहर फेंक देना है। इसका अब कोई इस्तेमाल नहीं होगा इस पानी का, इसको निकाल देना है बॉटल से अच्छे से झाड़ते हुए। बॉटल आपको एक जैसी ही लेनी है, आगे बताऊंगा वीडियो में कि एक जैसी क्यों लेनी है। बॉटलें स्टेरलाइज हो गई है और साथ में पाइप भी स्टेरलाइज हो गया है। फिलहाल कंटेनर से पाइप की मदद से दो बॉटल वाइन ही मैं निकाल रहा हूं ताकि आप लोगों को दिखा सकूं मैथनॉल या मिथाइल अल्कोहल को हम किस तरीके से अपनी वाइन से निकाल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा, मैथनॉल या मिथाइल से आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही कम मात्रा में होता है। अभी भी आप इस वाइन को पियेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, वो इतनी ज्यादा मात्रा नहीं है उसकी कि ये हमें किसी प्रकार का नुकसान पहुंचा सके। हाँ, हमें बहुत ज्यादा पीनी पड़ेगी तब जाके कहीं ये हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है या हमारी जान के लिए आफत बन सकता है। वैसे तो दोस्तों हम वाइन में एथेनॉल बना रहे होते हैं, लेकिन मेथनॉल फलों की वजह से आ जाता है। अलग-अलग फलों में अलग-अलग स्तर रहता है मेथनॉल का, जो कि बाद में वाइन में आ जाता है। इतना ज्यादा नहीं होता कि जिससे हमें कोई दिक्कत हो। कुछ लोगों को मैंने देखा है फर्मेंटेशन बहुत तेजी से कराने की जल्दबाजी में रहते हैं। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी ना करें, गर्म जगह पे वाइन को ना रखें। 25-26 डिग्री टेम्परेचर ठीक है वाइन बनाने के लिए, उससे अधिक गर्मी में ना रखें। 30 तक भी चलता है, लेकिन कुछ लोग तो बिल्कुल धूप में रख देते हैं। ऐसा करने से दोस्तों फर्मेंटेशन बड़ी तेजी से होती है, मैं मानता हूं, लेकिन इससे ईस्ट के ऊपर काफी दबाव आता है, काफी स्ट्रेस में ईस्ट आ जाती है, जिसकी वजह से वो अनहेल्दी या जो हमारे लिए हानिकारक अल्कोहल होती है वो वाइन के अंदर बनाना शुरू कर देती है। ऐसा करने से बचें। दो बॉटल वाइन मैंने निकाल ली है। अगर वाइन आपको आज ही पीनी है तो इस वाइन को आप ठंडा कर सकते हो, दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में रखिए, थोड़ी ठंडी हो जाएगी, आप वाइन को पी सकते हैं। लेकिन दोस्तों दो तीन दिन से ज्यादा अगर वाइन को रखोगे, एक दिन से ज्यादा, दो दिन से ज्यादा वाइन को फ्रिज में रखोगे तो फ्रिज में रखे रखे भी इसके अंदर ईस्ट आ जाएगी, जो कि प्रॉब्लम वाली बात है। परमानेंट सॉल्यूशन इसका पाश्चराइजेशन है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको आगे दिखाऊंगा।
फिर से आ गए हैं किचन में। यहाँ पे बॉटल के ढक्कन को मैं हटा देता हूँ, कॉर्क को मैंने हटा लिया है। ये हाथ में मेरे है फॉइल पेपर। इस फॉइल पेपर को बॉटल के ऊपर अच्छे से लगा देना है। बॉटल के ऊपर फॉइल पेपर लगाने से ऑक्सीजन बॉटल के अंदर नहीं जाएगी, यानी कि हमारी वाइन ऑक्सीजन के संपर्क में नहीं आएगी, तो हमारी वाइन खट्टी भी नहीं होगी। दूसरी बॉटल पे भी फॉइल पेपर अच्छे से लगाकर बॉटल को मैं एयर टाइट कर दूंगा और उसके बाद इसमें शुरू होगा Pasteurization Process. वाइन को Pasteurization Process से गुजारने के बाद वाइन की बोतल को साल भर भी रखेंगे तो इसके अंदर दोबारा से ईस्ट नहीं आएगी। यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा बर्तन और ये है इडली मेकर के साथ आने वाली प्लेट। दोस्तों, अगर इस तरीके की प्लेट आपके पास नहीं है तो किसी भी घर में जो पुरानी प्लेट है उसमें आप छेद कर सकते हो कई सारे, जिस तरीके से इस प्लेट के अंदर है। प्लेट को मैंने रख लिया बर्तन के अंदर। अब इस बर्तन में लेंगे पानी। बर्तन को पूरा पानी से नहीं भरना है, उससे पहले हमें सेट कर देनी है इसके अंदर बोतलें। इस प्लेट के ऊपर हमें बोतलों को रख देना है। एक बोतल को मैंने रख दिया है, दूसरी बोतल को भी मैं रख दूंगा। बर्तन में चार बोतलें आराम से आ जाती हैं। तकरीबन मैं चार बॉटल्स को ही Pasteurization Process के लिए रखता हूं। बर्तन में रखी प्लेट के ऊपर बोतलों को अच्छे से रखने के बाद बर्तन को पूरा पानी से भर लेना है। जितना ज्यादा गहरा बर्तन होगा उतना ज्यादा, पर इतना गहरा भी नहीं होना चाहिए कि बोतलें ही डूब जाएं पूरी की पूरी। बर्तन को पानी से मैंने भर लिया है। अब गैस स्टोव को कर देता हूं ऑन। गैस स्टोव को मैंने हाई फ्लेम पे ऑन कर दिया है। दोस्तों, ये है कमर्शियल थर्मामीटर। इसे मैंने ऑनलाइन परचेज किया था, ऑर्डर करके मैंने इसको मंगाया था। ढाई सौ तीन सौ रुपए के आसपास का ये कमर्शियल थर्मामीटर ऑनलाइन मिल जाता है। Pasteurization Process में इसकी बहुत जरूरत पड़ती है, तो ये कमर्शियल थर्मामीटर आप मंगा लीजिए। आपके पास अगर नहीं है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो बर्तन में मौजूद जो पानी है उसका टेम्परेचर 80 डिग्री से ज्यादा आ गया है। अब इस थर्मामीटर से हम चेक कर लेंगे वाइन का टेम्परेचर। इस बॉटल के अंदर थर्मामीटर को हम डाल दे के छोड़ देंगे। अभी इसका टेम्परेचर 80 डिग्री नहीं हुआ है क्योंकि ये बॉटल है, ग्लास बॉटल। पहले ग्लास गर्म होगा, उसके बाद अंदर जो वाइन है वो गर्म होना शुरू होगी, तो इसमें थोड़ा टाइम लगने वाला है। हर एक ग्लास बोतल की मोटाई अलग-अलग होती है, कोई थोड़ी पतली होती है, कोई किसी का ग्लास थोड़ा मोटा। इसीलिए एक जैसी बॉटल ली है ताकि टेम्परेचर दोनों ही बॉटल का एक जैसा रहे। अलग-अलग बॉटल लेने पे आपको दोनों ही या जितनी भी बॉटल्स आपने ली हैं उन सबका टेम्परेचर आपको नापते रहना होगा बीच-बीच में, ताकि आपको पता रहे कि कौन सी बॉटल का टेम्परेचर कितना है। एक जैसी बोतल लेने पे ये समस्या नहीं आती। एक बॉटल को भी आप चेक करोगे तो इसका मतलब जितनी भी बॉटल आपने ली है एक जैसी, उन सबका तापमान एक जैसा ही होगा। दोस्तों, यहाँ पे जरूरी बात यह है कि जो ये वाइन है इसका टेम्परेचर 78 डिग्री यानी 78 डिग्री से बयासी डिग्री के बीच में रखना है। इससे ज़्यादा हमें नहीं करना, ज़्यादा ज़्यादा तिरासी चला जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन उससे ज़्यादा हमें इसको टेम्परेचर को पे नहीं लेके जाना है। जैसे ही 79 डिग्री टेम्परेचर यानी उनासी डिग्री टेम्परेचर आता है, तभी हमें गैस फ्लेम को कर देना ऑफ। पानी ज़्यादा गर्म होने की वजह से जो ये बोतलें हैं ये थोड़ी थोड़ी गर्म और होती जाएगी, गर्माहट बढ़ती जाएगी और वाइन का टेम्परेचर भी बढ़ता जाएगा। जैसे ही वाइन का टेम्परेचर 70 डिग्री के आसपास पहुंचता है, 70 डिग्री के आसपास, तब ये छोटे-छोटे बुलबुले वाइन के ऊपर की तरफ आने लग जाते हैं। ये और कुछ नहीं, ये CO2 है जो कि वाइन के अंदर मिक्स थी, ऑटोमेटिक ही ये डी गैसिंग हो रही है। जो इसके अंदर गैसेस मिली थी वो अब इस वाइन से अलग हो रही है। तो स्पेशली अलग से इसे डी गैसिंग करने की जरूरत नहीं, इसी प्रोसेस में ये डी गैसिंग भी खुद ब खुद हो जाएगी। गैस फ्लेम को मैंने अभी भी हाई रखा है और वाइन का टेम्परेचर पहुंच गया है 71 डिग्री सेल्सियस। जैसे ही वाइन का टेम्परेचर 78 डिग्री क्रॉस करता है, आपको जो दूसरी बोतल है, एक है, दो है, तीन है, जितनी भी बोतल आपने रखी है उनके जो फॉइल पेपर है ऊपर लगा हुआ फॉइल पेपर, उसके अंदर आपने कर देना है छेद। मैथनॉल इन्हीं छेदों से गैस बनकर 20 मिनट में निकल जाएगी, सारी की सारी मैथनॉल निकल जाएगी 20 मिनट में ही। दोस्तों आपको बस करना क्या है, 78 डिग्री से लेकर 82 डिग्री के बीच में आपने टेम्परेचर को मेंटेन रखना है। वाइन में मौजूद सारी मैथनॉल गैस बनके अपने आप ही निकल जाएगी, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और हाँ दोस्तों, आपकी वाइन भी खट्टी नहीं होगी। दोस्तों वैसे तो मैथनॉल का बॉइलिंग पॉइंट 65 डिग्री सेल्सियस होता है, लेकिन मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको दोस्तों बताता हूं, आपको रखना है 78 डिग्री सेल्सियस से 82 डिग्री सेल्सियस के बीच में वाइन का टेम्परेचर। इससे जो अनचाही अल्कोहल भी ईस्ट बना देती है वो भी मैथनॉल के साथ-साथ निकल जाती है। वाइन का टेम्परेचर 79 डिग्री आ चुका है। गैस स्टोव को मैंने कर दिया है बंद। अब इसको 20 मिनट के लिए मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा। 20 मिनट हो चुकी है, वाइन को मैं बाहर निकाल लेता हूं। दोस्तों जब 78 डिग्री हुआ था तब से लेके अब 20 मिनट हुई है और मैंने वाइन को निकाल लिया है। जो ये फॉइल पेपर बॉटल्स के ऊपर लगाया था इसके अंदर हमने कर दिया था छेद, तो अब हमें इसे चेंज कर देना है। नया फॉइल पेपर इसकी जगह लगा देना है दोनों ही बॉटल्स पे और एयर टाइट कर देना है अच्छे से। बोतल ठंडी होने के बाद फॉइल पेपर को हटा देना है और इसकी जगह ढक्कन लगा देना है। मेरे पास कॉर्क है तो मैं इसके ऊपर कॉर्क लगा दूंगा। वाइन की बॉटल्स ठंडी हो चुकी है, अब इनके ऊपर मुझे कॉर्क लगाना है। दोस्तों मैंने वो कॉर्क ऐसे ही नॉर्मल रख के नहीं छोड़ दिए थे, उन्हें मैंने रखा पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट के पानी के सॉल्यूशन में और उस गिलास को मैंने रखा फ्रिज के अंदर। इस गिलास के अंदर मैंने पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइट का सॉल्यूशन तैयार किया और इसी में कॉर्क डाल दिया ताकि जो ये कॉर्क है ये स्टेरिलाइज रहे। अब जो ये हमारी वाइन है दोस्तों बिल्कुल परफेक्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप इसे साल भर तक भी रख सकते हो, फ्रिज में चाहो फ्रिज में रखिए, बाहर रखना चाहो बाहर रखिए, या फ्रिज में ठंडा करके इसे शाम को एंजॉय कीजिए मेरी तरह। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आने वाली वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।